Hello guys, welcome back to my channel. तो पिछले वीडियो में जिस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि माइक्रोवेव में प्री हीट कैसे करते हैं, उस वीडियो में मुझे काफ़ी कमेंट आए थे कि आप केक कैसे बनाते हैं, इसमें खाना कैसे बनाते हैं। तो मैं इसमें आज बिना लहसुन के, बिना प्याज के, बिना टमाटर के इसमें सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, वरना आप काफ़ी कुछ मिस कर जाएंगे। इंस्टेंट कसूरी मेथी आप माइक्रोवेव में कैसे बना सकते हैं, इसका वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक डाल दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने इसके लिए कुछ अलग सा बर्तन नहीं लिया है, केक टिन का यूज़ कर रही हूँ जिसमें मैं केक बनाती हूँ। तो मेरा वैसे तो कुकिंग चैनल है नहीं, पर आप लोगों के कमेंट बहुत आ रहे थे कि मैं इसमें कैसे खाना बनाती हूँ, क्या करती हूँ, केक कैसे बनाती हूँ। तो मैंने सोचा चलो खाने का एक वीडियो शेयर किया जाए आप लोगों के साथ। तो ये मैं नॉर्मली कट कर लिया है और इसे मैरिनेट कर रही हूँ। थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल रही हूँ, थोड़ा सा जीरा पाउडर। अब जो मसाले से सब्जी बनाते हैं बेसिकली वो मसाले डाल दीजिए इसमें। ये लाल मिर्च डाल दिया है मैंने, नमक, हल्दी और थोड़ा सा सरसों ऑयल का यूज़ कर रही हूँ मैं। आप जो भी ऑयल यूज़ करते हैं उसको डाल के मिक्स कर दीजिए। रिफाइंड ऑयल हो चाहे ऑलिव ऑयल हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है कौन सा तेल खाते हैं आप। अगर आप इसमें गार्लिक डालना चाहते हैं तो उसको कूट के या फिर पीस के जैसे मर्ज़ी हो ऊपर से डाल सकते हैं। मैं तो ये बिना गार्लिक के बना रही हूँ। और टमाटर भी आप ऐसे ही डाल सकते हैं, पीस के डाल सकते हैं, चाहे आप काट के भी डाल सकते हैं इसमें। पर ये है कि इस तरह से सब्ज़ी बनाने में आपका ऑयल बहुत ही कम यूज़ होता है। जैसे हम नॉर्मली घर में सब्ज़ी बनाते हैं, कढ़ाई में तेल डालते हैं तो तेल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रहती है, पर इसमें कम ऑयल में ही बन जाता है हमारा सब्ज़ी। डालने के बाद अब हम जाएंगे बारबेक्यू के ऑप्शन पे। ये रहा देखो बारबेक्यू का ऑप्शन, इस पे जाएंगे हम। तो इस पे आप फर्स्ट टाइम प्रेस करेंगे तो 100 ग्राम आएगा, सेकेंड टाइम प्रेस करेंगे तो 200 ग्राम आएगा। इस तरह से प्रेस करते जाएंगे तो मैक्सिमम इसमें 500 ग्राम है। तो आपका जो सब्ज़ी है, आपकी सब्ज़ी की क्वांटिटी कितनी है उतने अकॉर्डिंग इसको आप प्रेस कर सकते हैं, उतनी बार प्रेस कर सकते हैं। उसके अकॉर्डिंग इसमें टाइम सेट होता है। जैसे 100 ग्राम है तो उसके अकॉर्डिंग कम टाइम है, 200 ग्राम है तो 200 ग्राम 100 से ज़्यादा है, तो इसी अकॉर्डिंग जो हमारा वेट है उसके अकॉर्डिंग जो हमारा टाइम है, पकने का टाइम है, वो इसके अंदर ऑटोमेटिक सेट किया हुआ है। आपको सिर्फ बारबेक्यू का बटन दबा के अपनी क्वांटिटी सेट कर लेनी है और कुछ नहीं करना है। बाकी टाइम और टेम्परेचर ऑटोमेटिक सेट है, वो आपकी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग हमारा जो माइक्रोवेव है ऑटोमेटिक ले लेगा। और बस आपको क्या करना है, स्टार्ट का बटन प्रेस करना है। ये मेरी सब्जी हो गई है, थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी मैं इसमें।
तो आप पानी डाल सकते हैं, अगर पानी वाली चाहते हैं तो पानी डाल दीजिए, अदरवाइज़ आप ड्राई चाहते हैं तो ड्राई सब्ज़ी रखिए। मैं थोड़ा सा ग्रेवी करना चाहती हूँ, थोड़ा हल्का सा, तो मैंने पानी मिक्स कर दिया है इसके अंदर। अब मैं पानी मिक्स करने के बाद 5 मिनट के लिए और रख दूँगी। इसी सेम मेथड से आप चिकन भी बना सकते हैं, बस उसमें गार्लिक और जिंजर दोनों ऐड करना है आपको। आप एक बार बना के देखिए, बहुत टेस्टी लगता है। पानी डालने के बाद मैं इसको और 5 मिनट के लिए पका रही हूँ। ये हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है, बिना लहसुन प्याज टमाटर के। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी, आप लोग बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। तब तक के लिए बाय बाय गाइस, मैं फिर मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में।